प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को मध्यप्रदेश की पहली और देश की 11वीं वंदेभारत एक्सप्रेस ट्रेन को भोपाल के रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से हरी झंडी दिखाई। यह ट्रेन रानी कमलापति से रोज सुबह पाँच चालीस पर रवाना होगी और दोपहर एक दस पर हजरत निजामुद्दीन पहुंचेगी। इस दौरान ट्रेन झांसी, ग्वालियर और आगरा स्टेशन पर रुकेगी। इसके अलावा यह हजरत निजामुद्दीन स्टेशन पर दोपहर दो चालीस पर रवाना होकर रात दस बज के दस मिनट पर वापस रानी कमलापति स्टेशन पहुंचेगी। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन 2 अप्रैल को निजामुद्दीन से रानी कमलापति आएगी। 3 अप्रैल को फिर रानी कमलापति से निजामुद्दीन जाएगी। इस दिन से यह नियमित हो जाएगी। इसके लिए टिकट बुकिंग भी शुरू हो गई है। प्रधानमंत्री मोदी आज सुबह साढ़े नौ बजे भोपाल पहुंचे और सीधे कमांडर कॉन्फ्रेंस में शामिल होने कुशाभाऊ ठाकरे हॉल पहुंचे। वे यहां करीब चार घंटे रुके और इसके बाद दोपहर तीन बज के दस मिनट पर रानी कमलापति स्टेशन पहुंचे। यहां उन्होंने वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई। साथ ही वहां पीएम ने लोगों को संबोधित किया। पीएम ने अपने संबोधन में कांग्रेस पर तंज कसा और उन्होंने कहा कि जब ये कार्यक्रम तय हुआ तो मुझे बताया गया कि एक तारीख को कार्यक्रम है। मैंने कहा कि एक अप्रैल को क्यों रखा है। जब अखबार में ये खबर आएगी कि मोदी जी एक अप्रैल को हरी झंडी दिखाने वाले हैं तो हमारे कांग्रेस के मित्र बयान देंगे कि मोदी अप्रैल फूल बनाएगा, लेकिन हमारी ट्रेन तो आज ही चल पड़ी है।